अभी हाल ही में आप लोगों ने अजय बंगा का नाम सुना होगा और काफी चर्चा में बने हुए हैं और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। इन्हें अमेरिका के राष्ट्रपति द्वारा विश्व बैंक का नेतृत्व करने के लिए नामित किया है। और अगर आप देखिए कि जो विश्व बैंक है, world Bank है, इसके निदेशक मंडल द्वारा इसकी पुष्टि कर दी जाती है इनके नाम की। तो आप देखें जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है दो, एक आपका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसे आईएमएफ के नाम से जानते हैं और दूसरा है विश्व बैंक, इनमें से किसी एक का प्रमुख बन जाएंगे और ऐसा बनने के बाद पहले भारतीय अमेरिकी होंगे इस पद पर पहुंचने वाले। और वैसे भी आप लोग जान रहे हैं कि भारतीय लोग दुनिया भर में फैले हुए हैं और अन्य देशों की नागरिकता भी उन्होंने ले ली है। और इसीलिए आप लोग देख रहे होंगे कि दुनिया भर में आप देखिए कई देशों के प्रधानमंत्री के पद पर भी भारतीय मूल के लोग पहुंच रहे हैं और राष्ट्रपति बन रहे हैं, कई उच्च पदों पर भी बैठ रहे हैं। और भारतीय मूल का कहने का मतलब होता है कि इनका संबंध भारत से रहा है। अब आप देखिए अजय सिंह, Ajaypal Singh Banga, इनका जन्म आप देखेंगे 10 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ में भारत में हुआ था, पुणे में। और आप देखिए सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से इन्होंने बीए किया हुआ है और भारतीय प्रबंधन संस्थान अहमदाबाद से एमबीए इन्होंने किया हुआ है। और विश्व बैंक की अगर हम लोग बात करें, और उससे पहले आईएमएफ के बारे में बता देता हूं, विश्व बैंक के बारे में विस्तार से हम लोग बात कर लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे और आप जानते हैं कि इस तरह के संस्थानों से, ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में हर साल पूछे जाते हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में हुई थी और इसका वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना है और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना, स्थायी आर्थिक विकास को बढ़ावा देना और भुगतान संतुलन की कठिनाइयों का सामना करने वाले जो सदस्य देश होते हैं ना, उन्हें संसाधन उपलब्ध कराना और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संकट आते हैं उसमें बचाव करना और सहायता करना आईएमएफ का काम होता है। और विश्व बैंक की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे इसे वर्ष 1944 में आईएमएफ के साथ मिलकर पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक के रूप में स्थापित किया गया था। और बाद में आप देखेंगे कि आईबीआरडी विश्व बैंक बन गया है। क्या बन गया है? विश्व बैंक बन चुका है।
और विश्व बैंक समूह पाँच संस्थानों की एक अनूठी वैश्विक साझेदारी है जो विकासशील देशों में गरीबी को गरीबी को कम करने और साझा समृद्धि के का निर्माण करने वाले स्थायी समाधानों के लिए काम करता है। और विश्व बैंक संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसियों में से एक है। क्या है? विशेष एजेंसियों में से एक है। यहाँ आप लोग आप लोग कहेंगे कि world Bank का स्थापना कब हुई थी? World Bank की, विश्व बैंक की डेट के बारे में बता दीजिए, और डेट आपको याद रखनी चाहिए। इसकी स्थापना जुलाई 1944 में हुई थी और वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम लोग यूएन की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसके अदस अगर सदस्य देशों की बात करें तो एक सौ नवासी देश इसके सदस्य हैं। भारत में भी इस, भारत भी इसका सदस्य है। और भारत जिस संस्था का सदस्य है उसके बारे में जरूर आप लोग पढ़ लिया करिएगा। इसके द्वारा कुछ रिपोर्टें भी जारी की जाती हैं, इनको भी आपको याद रखना है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, अभी आजकल आप देख रहे हैं कि अब ये नहीं आ रही है, प्रकाशन बंद हो चुका है इसका। आगे क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ लेता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस किसके द्वारा जारी की जाती थी, तो आप देखिए विश्व बैंक के द्वारा जारी की जाती थी। मानव पूंजी सूचकांक ये भी World Bank रिपोर्ट जारी करती है। world डेवलपमेंट रिपोर्ट ये भी आपकी विश्व बैंक जारी करती है। और पाँच विकास संस्थान इसमें आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, बहुपक्षीय गारंटी एजेंसी और निवेश विवादों के निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र आप देखेंगे। इसमें भारत आप देखेंगे कि जो निवेश विवादों के निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र है ना, इसका सदस्य नहीं है भारत। क्या नहीं है? भारत नहीं है इसका सदस्य, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और विश्व बैंक की अगर आप देखें तो जो निम्न और मध्यम आय वाले देश होते हैं ना, उनकी सरकारों को पूंजी परियोजनाओं को आगे बढ़ाने से के उद्देश्य से ऋण भी देता है, अनुदान भी प्रदान करता है। और विश्व बैंक के पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक और अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ का सामूहिक नाम एक तरह से विश्व बैंक है। क्या है? विश्व बैंक है। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। और विश्व बैंक की शेयरधारिता अगर आप देखें हिस्सेदारी, तो 16.41% वोटों के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका सबसे बड़ा एकल शेयरधारक है इसमें। इसके बाद जापान आप देखेंगे सात दशमलव सतासी परसेंट, जर्मनी चार दशमलव उनसठ परसेंट, यूनाइटेड किंगडम चार दशमलव इकतीस परसेंट, फ्रांस आप देखेंगे चार दशमलव इकतीस परसेंट का स्थान है। शेष शेयर अन्य सदस्यों देशों के बीच विभाजित किया गया है। और विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अंतर अगर आपको देखना है तो विश्व बैंक विकासशील देशों को सहायता प्रदान करता है, जबकि आईएमएफ का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की स्थिर करना और विश्व की मुद्राओं की करेंसी की निगरानी करना आईएमएफ का काम है। हो सकता है कि आप देखते हैं कि कई जगह कितना 20 शब्द में 30 शब्द में क्वेश्चंस पूछ लेता है, प्रीलिम्स में पूछ लेता है, तो इसमें अंतर भी पूछ लेगा आप लोगों से। तो इतना आप लोग याद रखिएगा।